नमस्कार, आप देख रहे हैं the leader Hindi और मैं हूं आपके साथ स्वप्निल यादव। दिल्ली को एक बार फिर महिला मुख्यमंत्री मिलने जा रही हैं। Arvind Kejriwal सीएम पद छोड़ रहे हैं और उनकी जगह Aam Aadmi Party ने मंत्री आतिशी को सीएम पद की कमान सौंपने का फैसला लिया है। बैठक में Arvind Kejriwal ने आतिशी के नाम का प्रस्ताव रखा और उनके नाम पर मोहर लगा दी। सभी विधायकों ने खड़े होकर प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया है। आतिशी दिल्ली की तीसरी महिला मुख्यमंत्री बनने जा रही हैं। इससे पहले सुषमा स्वराज, शीला दीक्षित इस पद पर काबिज हो चुकी हैं। दिल्ली की आबकारी नीति में कथित घोटाले को लेकर मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के बाद आतिशी सबसे ज्यादा सुर्खियों में रही। मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन के इस्तीफे के बाद से Arvind Kejriwal ने नौ मार्च दो हज़ार तेईस को आतिशी और सौरभ भारद्वाज को कैबिनेट मंत्री बनाया था। मौजूदा सरकार में आतिशी के पास शिक्षा, जल, वित्त, पी डब्ल्यू डी, बिजली, कानून समेत कुल चौदह मंत्रालय हैं और सबसे ज्यादा मंत्रालय भी इन्हीं के पास हैं। तो आतिशी एक ऐसी महिला हैं, यानी कि मंत्री भी हैं, जिनके पास इतने विभाग की जिम्मेदारियां हैं। ऐसे में Arvind Kejriwal के इस्तीफे के ऐलान के बाद से ही मुख्यमंत्री पद की रेस से सबसे आगे आतिशी का नाम चल रहा था। आतिशी को Arvind Kejriwal की सबसे भरोसेमंद मंत्रियों में से एक माना जाता है। यही वजह है कि जब मुख्यमंत्री के जेल में रहते पंद्रह अगस्त को झंडा फहराने का मौका आया तो Arvind Kejriwal ने जेल से दिल्ली सरकार के स्वतंत्रता दिवस समारोह में तिरंगा फहराने के लिए अपनी तरफ से आतिशी का नाम भेजा था। मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की भरोसेमंद और नजदीकी के अलावा कई बातें आतिशी को और भी खास बनाती हैं। आतिशी न सिर्फ दिल्ली सरकार में इकलौती महिला मंत्री है, बल्कि आतिशी Aam Aadmi Party की शुरुआत के समय ही पार्टी में शामिल हो गई थी। दो हज़ार तेरह में विधानसभा चुनाव के लिए पार्टी के मैनिफेस्टो का मसौदा समिति की अहम सदस्य भी आतिशी रही और पार्टी के गठन और नीतियों को निर्धारण में भी अहम भूमिका आतिशी ने निभाई। बाद में आतिशी ने Aam Aadmi Party के मुद्दे को रखने के लिए प्रवक्ता के तौर पर जिम्मेदारी निभाई। आतिशी ने तत्कालीन उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की सलाहकार के रूप में भी काम किया और उनके जेल जाने के बाद शिक्षा मंत्रालय का भी काम संभाला। फिलहाल आतिशी के नाम पर चर्चाएं कई दिनों से तेज चल रही थी। Arvind Kejriwal की जमानत के बाद बाहर आने से पहले ही अंदर ही अंदर तय किया जा चुका था कि आतिशी के नाम पर चर्चा होगी। इसको लेकर केजरीवाल ने पहले से ही आतिशी को परखना शुरू कर दिया था और अब नाम पर मोहर लगने के बाद सुनिए आपके नेता गोपाल राय ने भी क्या कुछ कहा है।
आज इन परिस्थितियों में जब उन्होंने अपना इस्तीफा देने का निर्णय लिया, आज विधायक दल की बैठक हुई। विधायक दल की बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय हुआ है कि अगले चुनाव तक हम चाहते हैं कि ये चुनाव अक्टूबर नवंबर में कराए जाए।
जल्द से जल्द कराए जाएं। जब तक चुनाव नहीं होता है, Arvind Kejriwal जी को प्रचंड बहुमत से जनता दिल्ली का मुख्यमंत्री नहीं बनाती है, तब तक के लिए आतिशी जी को दिल्ली के मुख्यमंत्री के रूप में जिम्मेदारी निभाने के लिए प्रस्ताव सर्वसम्मति से पारित हुआ है।
फिलहाल आपने सुना कि आप नेता गोपाल राय ने आतिशी के मुख्यमंत्री बनने को लेकर और Arvind Kejriwal के फैसले को लेकर क्या कुछ कहा। फिलहाल Arvind Kejriwal के इस फैसले का अन्य दलों पर और सत्ता पक्ष पर क्या असर पड़ेगा, ये देखने वाली बात होगी। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत और आप देखते रहें the leader Hindi.